Welcome to the health of Mewat. एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel health of Mewat में। और आज हम बात करेंगे मेरे राइडिंग गियर्स और मेरे कैमरा और मेरे वीडियो एडिटिंग के बारे में कि मेरे पास है क्या क्या चीज़ें और किन से मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करता हूँ, कैसे मैं सॉफ्टवेयर वगैरह यूज़ करता हूँ और किस तरह के टूल मैं रखता हूँ अपने पास, तो उन चीज़ों के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं मेरे राइडिंग गियर्स के बारे में, राइडिंग टूल के बारे में, अपने कैमरास और अपने सभी टूल्स के बारे में बात करेंगे। जब भी मैं राइड पे जाता हूँ तो मैं क्या क्या रखता हूँ अपने पास और क्या क्या मैं सेफ्टी के फीचर रखता हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो है जो मेरी वो है घुटनों के लिए, ये है लेग गार्ड। और ये घुटने से लेकर के आपके पैर तक नीचे तक का आपका बचाव रखता है। कि मान लीजिए कहीं कोई मिस मिस्टेक हो जाए तो आप कहीं गिर भी जाओ तो कम से कम आपके घुटनों में और पैरों तक चोट तो नहीं आएगी। बाकी सेफ्टी पर्पज से बहुत बेहतर है। इसका भी मेरे पास एक सेट है, एक और है, आ, दो दो पेयर इसके होते हैं, ये सेट है। ये है कोहनियों के लिए, आपके एल्गो से लेकर के एल्गो से लेकर के आपके कलाई तक ये पहुंचता है। तो कभी भी मिस्टेक, जिस तरह से अगर आप मान लो आपको कोई मिस्टेक हो जाए तो गिरोगे तो सबसे ज़्यादा कोहनियों पर चोट लगती है, तो ये कोहनी का बचाव करता है। और प्लस में हाथ का जो कलाई वाला हिस्सा होता है, फोर आर्म्स आपकी जो होती है उस हिस्से को ये बचाता है। और राइडिंग पर जाने से पहले मैं ये सेट पहनता हूँ। अब बात करते हैं हेलमेट के बारे में। तो ये हेलमेट है, काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, तो ज़्यादा बेहतर क्वालिटी तो मैं अफोर्ड नहीं कर पाऊँगा, पर यह है कि फिर भी हेलमेट काफ़ी हद तक ये सही है। तो अगर हेलमेट की बात करें तो काफ़ी सारे बहुत महंगे महंगे हेलमेट आते हैं, तो उन सब के मुकाबले में मेरे लिए तो सबसे बेस्ट यही है। और जो आपको ये दिखा रहा हूँ मैं, ये वाला जो पोर्शन है ये हेलमेट, ये जो है कैमरे के लिए है। तो आप एक photo देख रहे होंगे, उस photo में आ रहा होगा कि जब भी मैं राइड पे जाता हूँ तो एक कैमरा यहाँ पर फिट करता हूँ, जिससे आगे आने वाली कोई मिस्टेक या कोई भी दिक्कत अगर इस तरह की होती है, मान लो कहीं टक्कर लग जाए, जब टक्कर लग जाती है तो बाद में क्या होता है कि कोई अपनी गलती नहीं मानता है, तो उस पर्पज़ से मेरे लिए कैमरा सबसे बेस्ट रहता है, तो जिससे मैं अपना एक प्रूफ दिखा देता हूँ कि गलती मेरी नहीं आपकी थी। जब मैं बाइक पे चलता हूँ तो लगातार इस कैमरे में रिकॉर्डिंग होती रहती है कंटिन्यू पूरे रास्ते की, तो मैं उस कैमरे को यहाँ पर फिट करता हूँ राइड पर जाने से पहले। और ये है मेरा छोटा हाफ फेस हेलमेट जो सिक्सटी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक ठीक है। बाकी आप शहर में मार्केट में अगर कहीं जा रहे हो तो इस हेलमेट को जो है पहन सकते हो। और ये जो पोर्शन मैंने दिया हुआ है ये कैमरे के लिए होता है। मान लीजिए हम कहीं कोई राइड पे जा रहे हैं और कहीं शहर वाले इलाके में से अगर निकल रहे हैं तो वहाँ पर एक नॉर्मल ये हेलमेट में यहाँ पर एक कैमरा लग जाता है, आ, ये भी आप photo में देख रहे होंगे। तो ये कैमरा भी कंटिन्यू मुझे रिकॉर्डिंग में मेरे काम आता है काफ़ी हद तक। तो हेलमेट पहनना बिल्कुल बहुत ज़रूरी हो चुका है, तो वरना चालान का आपको पता ही है कि चालान कितना कैसे हो रहा है। ये मेरे चश्मे का बॉक्स है। तो अब बात करते हैं राइडिंग कैमरे के बारे में। कंटिन्यू राइडिंग के दौरान यही कैमरा है जो मैं अपने हेलमेट में फिट करता हूँ। तो हेलमेट में फिट करने से पहले इसको सेट करने के लिए कुछ टूल दिए हुए हैं, आ, वो टूल भी मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैं इस कैमरे को ऑन करता हूँ तो कैमरा आप देख ही रहे होंगे। तो जो इसमें रिकॉर्डिंग की जो टाइमिंग है आप देख रहे होंगे दो घंटा बीस मिनट और साठ सेकंड के लगभग इसमें दिखा रहा है। तो रिकॉर्डिंग तो आप अपनी मर्जी से कितना भी कर सकते हो। अगर आप चिप बढ़ा लेते हो तो मेमोरी मेमोरी कार्ड अगर आप बढ़ा लेते हो तो आप रिकॉर्डिंग की टाइमिंग कितना भी बढ़ा सकते हो, आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। ये तो था कैमरा। और अब इस कैमरे को सेट करने के लिए जो टूल है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहला टूल मेरा ये है जो सबसे बेस्ट है। आपके मौसम जब ख़राब हो तो पानी वानी जो है इसमें बिल्कुल नहीं जाएगा, कहीं से भी इसमें पानी एंट्री नहीं कर सकता है। तो कैमरा इसके अंदर फिट हो जाता है और ऐसे करके फिट हो जाता है। तो आपको इसको गार्ड को लगा लगाने के बाद ये लॉक सिस्टम होता है इसमें, और इस लॉक को आप लगा लगा सकते हो। ये इसमें कैमरा डाला और उसके बाद ये लॉक ऊपर से फिट हो जाता है। ये है जब मौसम साफ रहता है तो ये दूसरा वाला जो टूल है आप देख रहे होंगे, तो ये कैमरा जो है कुछ इस तरह से इस पर फिट हो जाता है यहाँ पर, और ये भी एग्जैक्ट उसी तरीके से ये बोल्ट का एक ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस बोल्ट की मदद से इस कैमरे को मैं हेलमेट में फिट कर देता हूँ। चाहे आप यहाँ से फिट कर लो चाहे यहाँ से फिट कर लो, दोनों तरफ ये होता है और कैमरा इसमें एग्जैक्ट आ जाता है। गाड़ी के डैशबोर्ड पे अगर लगाना चाहते हो तो ये छोटा सा स्टिकर है, इसको हटाने के बाद आप इस गाड़ी को इस पर कुछ इस तरह से चिपका दोगे और इसके ऊपर यहाँ बोल्ट का ऑप्शन दिया हुआ है और कैमरे को इसके ऊपर फिट कर सकते हो। तो इस कैमरे को जो है गाड़ी में भी हम यूज कर सकते हैं। मान लीजिए कहीं पर रखने की जगह नहीं है तो ये चिमटी टाइप एक टूल है जो कैमरे के बैक साइड में लग जाता है और इस कैमरे इस इस टूल को लगाने के बाद आप कैमरे को कहीं भी अटका सकते हो, जैसे पेड़ पर या कहीं भी ऐसी जगह पर जहाँ आप, आप हिडन रखना चाहते हो कैमरे को, तो वहाँ आप इसको चुपचाप लगा सकते हो। ये चार बोल्ट हैं, चार बोल्ट हैं जो इसमें कहीं भी किसी भी तरीके से कस के कस के आप इसको लगा सकते हो। ये है एक्स्ट्रा टूल जिसमें आप कैमरे को ऊपर नीचे आगे पीछे या किसी भी थ्री सिक्सटी के डायरेक्शन में मूव कर सकते हो। ये जो टूल दिया हुआ है यहाँ पर, इसमें कैमरे को लगाने के लिए इस इसमें ये टूल एग्जैक्ट फिट हो जाता है। दिखा देता हूँ मैं आपको, ये इस तरह से फिट हो जाता है और कैमरा इसके ऊपर एग्जैक्ट बिल्कुल स्टैंड होकर के खड़ा हो जाता है। कैमरे को अगर और ऊंचा करना चाहते हो, देख दोनों आप देख रहे होंगे तो एक थोड़ा सा बड़ा है और एक छोटा है, तो कैमरे को अगर थोड़ा सा ऊंचा करना चाहते हो तो इस इस वाले टूल को आप लगा सकते हो। और जैसे ये वाला टूल है तो इसको इस पर फिट करके कुछ इस तरह से इसमें बोल्ट लग जाता है। आ, ये कैमरा यहाँ पर फिट होने के बाद इसमें ये बोल्ट जो है यहाँ पर कस जाता है एग्जैक्ट पोजीशन पे, तो मोड़ सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो। टूल आता है जो आपका कैमरा आपके कैमरे को थ्री सिक्सटी के डायरेक्शन में मोड़ेगा, तो आप इसको यहाँ पर फिट करोगे और और कैमरा जो है फिट होने के बाद थ्री सिक्सटी के डायरेक्शन में कहीं भी घूम सकता है। आप आ, मैं इसको कस के दिखा देता हूँ। कैमरा जो है इसके ऊपर कुछ इस तरह से फिट हो जाएगा और फिट होने के बाद इस कैमरे को आप किसी भी डायरेक्शन में आ, कुछ इस तरह से मूव कर सकते हो, लेफ्ट राइट अप डाउन कहीं भी कर सकते हो। जिसे अप डाउन करना चाहते हो तो अप डाउन भी आप इसका कर सकते हो और लेफ्ट राइट मूव कर सकते हो कहीं भी किसी भी डायरेक्शन में। तो सेकंड टूल जो है मेरे पास वो ये वाला है। ये टूल आप एक photo देख रहे होंगे, तो ये टूल काम आता है आपके बाइक के हैंडल पर लगाने के लिए। अगर आप कैमरे को हेलमेट में से निकाल करके कैमरे को बाइक पे बाइक के हैंडल पे लगाना चाहते हो तो ये हैंडल के लिए टूल मिलता है। यहाँ पर इस पर कसे जा सकते हैं, दोनों तरफ ये बुल्ट लग जाता है, एक यहाँ लग जाता है, एक यहाँ लग जाता है। तो दोनों लगने के बाद हैंडल पर कैमरा जो है आप किसी भी डायरेक्शन में उसको फिट कर सकते हो। ये काम आता है मेनली आपके हेड पर लगाने के लिए। मान लीजिए आप कोई स्टंट कर रहे हो या किसी भी तरह के आप वीडियो इस तरह रनिंग करते हुए बनाना चाहते हो, स्टंट कर रहे हो, तो उस चीज़ में ये जो है बद्दी होती है जो आपके हेड पर कस जाती है और कसने के में कुछ इस तरह से यहाँ पर कस जाता है। उसके बाद आप इस कैमरे को इसमें जो यहाँ पर फिट कर सकते हो। तो कई बार आपने देखा होगा तो जो जिम्नास्टिक करते हैं या जो रनिंग करते हैं तो इस तरह की सिचुएशन में आपने काफ़ी लोगों को देखा होगा जो वो इस तरह से इस कैमरे को यूज़ करते हैं। वाटरप्रूफ जो मेरा टूल है उसका ये ढक्कन है जो मेरे पास एक्स्ट्रा रखा हुआ है। मान लीजिए किसी रीजन से वो टूट जाए, चटक जाए, तो उसको चेंज करके हम इसको उसमें लगा सकते हैं। ये भी मुझे उस टूल के साथ में दिया है। मान लीजिए कैमरे का जो स्टैंड है वो टूट गया तो कैमरे को ये वायर जो है बचा लेती है, वो कैमरा लटक जाता है इसमें और कैमरा काफ़ी हद तक आपका बच जाता है। ये कपड़ा है जो कैमरे के लेंस को साफ करने के काम आता है। और राइड पर आ, मैं जाता हूँ तो मेरे जैसे राइडर और भी जाते हैं तो उनकी एक अपनी पहचान होती है, अपना एक नाम होता है। तो मेरा ये स्टिकर है और जब भी मैं किसी राइडिंग कैफ़े पर जाता हूँ तो वहाँ पर ये स्टिकर लगाना होता है अपनी पहचान के लिए, अपना एक प्रूफ होता है कि हम यहाँ पर जो है पहुँचे थे और यहाँ पर आए थे। तो मेरी तरह काफ़ी राइडर हैं जो इस तरह का स्टिकर रखते हैं, तो वो अपनी एक पहचान रखते हैं। किसी ने कुछ यूनिक किया है तो वहाँ जा कर के मैं उनका क्या होता है कि उनको प्रमोट करने के लिए वीडियो बनाता हूँ और प्लस में लास्ट में क्या होता है कि मैं अपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए प्लस में उनके सपोर्ट के लिए ये स्टिकर मैं उनके वहाँ पर लगाता हूँ। मान लीजिए किसी की गाड़ी है तो गाड़ी पर लगाऊंगा, किसी ने बाइक बनाई है तो बाइक पर भी मैं लगा देता हूँ, और किसी ने कोई शॉप खोली है या किसी भी तरह का हेल्थ का कोई मतलब कुछ भी खोला है, मान लीजिए जिम खोला है तो जिम पर जाकर भी लगाता हूँ मैं। ये मेरे एडवर्टाइजमेंट के लिए, मेरे प्रचार के लिए स्टिकर स्पेशल है। अब बात करते हैं कैमराज के बारे में। तो मैं आपको सबसे पुराना एक कैमरा दिखाता हूँ जो मैं काफ़ी टाइम पहले यूज़ करता था, जो आपने देखे भी होंगे ये कैमरे, रील वाले कैमरे होते हैं। इनके अंदर एक रील लगती है और वो रील लगने के बाद ये कैमरा इसमें फिट हो जाता है। ये इसका टूल है और यहाँ पर जो है रील लगती है और उसकी सेटिंग यहाँ पर होने के बाद ये ढक्कन ऊपर से बंद हो जाता है। और यहाँ इसमें यहाँ पर ये फ्लैश लाइट का सिस्टम है। और ये कैमरे आपने काफ़ी टाइम पहले देखे होंगे जो यूज़ किया करते थे शादी वगैरह में। तो मैं बहुत पहले एक बाइक बनाई थी तो उसके फ़ोटोज़ वगैरह मैंने इसी से खींचे थे। तो ये मेरा सबसे पुराना कैमरा है जो मैंने आज भी यहाँ पर इसको बचा के रखा हुआ है। और सबसे मज़े की बात यह है कि ये कैमरा आज भी काम करता है, यूज़ में मैंने लिया नहीं है बट ये अभी भी काम करता है। यहाँ पर दो सेल लगते हैं और ये फिट होने के बाद ये काम करना स्टार्ट कर देता है। अब बात करते हैं मेरे सेकंड कैमरा के बारे में। आ, ये है निकॉन का कैमरा जो उसके बाद उस पहले वाले कैमरे के बाद मैंने लिया था। तो इसकी photo रेजोल्यूशन बहुत अच्छी है और जब मैं इसको ऑन करता हूँ तो ये लेंस बाहर आ जाता है। तो इसकी photo की जो रेजोल्यूशन है बहुत अच्छी है। काफ़ी आप एक photo देख भी रहे होंगे शायद, तो वो photo ये photo जो है मैंने इसी से खींचा था। तो इसमें सारे सिस्टम्स हैं और यहाँ पर इसमें मेमोरी कार्ड जो है यहाँ पर फिट हो जाता है। यहाँ पर इसमें मेमोरी कार्ड है। अभी मैंने फ़िलहाल इसमें छोटा मेमोरी कार्ड लगाया हुआ है चार जी बी का। और यूँ समझ लीजिए एक छोटा सा डी एस एल आर है ये। आ, मैं डी एस एल आर की बराबरी तो ये आ, नहीं कर पाएगा, मगर फिर भी काफ़ी हद तक इसमें photo जो खींचते हैं वो काफ़ी हाई रेजोल्यूशन के होते हैं। ये सेल है जो रिचार्जेबल सेल है, इसका चार्जर है। चारों सेल इसमें चार्जिंग वाले चारों सेल इसमें लग जाते हैं और चारों सेल छः से सात घंटे में फुल चार्ज हो जाते हैं। और ये ऑलराउंडर चार्जर है, इसमें छोटे छोटे वाले सेल और बड़े वाले सेल और आपका एक चौकोर बैटरी आती है उसका भी इसमें चार्जिंग सिस्टम है, तो वो भी इसमें चार्ज हो जाता है। तो ये यूनिवर्सल चार्जर है जो काफ़ी हद तक काम आता है। ये है इसकी डाटा केबल, जो इस तरह से इस डाटा केबल की मदद से इसको हम डायरेक्टली एल सी डी में भी कनेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से डाटा को कनेक्ट करके हम अपने डायरेक्टली वीडियो हम जो है एल सी डी में भी देख सकते हैं। तो जीव होते हैं, छोटे छोटे जीव होते हैं, जैसे चींटियाँ होती हैं या कोई भी आपको ऐसा अचानक से कोई ऐसा जीव नज़र आया जो फूल पर पत्तों पर बैठे रहते हैं, तो उनकी photo खींचने के लिए सबसे ज़्यादा कारगर कामयाब मेरे लिए ये वाला जो लेंस है काम आता है। और इस लेंस को मैं फ़ोन पर या अपने इस कैमरे पर एग्जैक्ट यहाँ पर फिट कर देता हूँ। इसकी मदद से वो photo बहुत ही क्लियर आ जाता है। तो आप एक photo भी देख रहे होंगे जो मैंने बहुत ही नज़दीक से इस लेंस को इस पर लगा करके और फ़ोन पर लगा करके मैंने इस लेंस से उस photo को खींचा था। अब बात करते हैं डाटा केबल्स के बारे में। ये सबसे बड़ी डाटा केबल है, कई बार हमें ज़रूरत पड़ती है बड़े डाटा केबल की। ये है ओ टी जी केबल जो काफ़ी हद तक काम आती है। तो इसकी मदद से मैं किसी दूसरे फ़ोन से जो है डाटा ले लेता हूँ और प्लस मैं इस ओ टी जी केबल की मदद से मैं अपने फ़ोन के ज़रिए दूसरे फ़ोन को भी चार्ज कर देता हूँ और ये काफ़ी हद तक काम आता है। इसमें माउस भी लग जाता है, स्पीकर भी लग जाते हैं, कुछ भी अगर आप इसमें लगाना चाहो, लैपटॉप वगैरह कनेक्ट करना चाहो तो ओ टी जी केबल बहुत काम आती है। तो ये भी आप लेना चाहो तो ले सकते हो, बड़े काम की चीज़ है। यह है माइक जिसकी मैंने अभी वायर लपेटी हुई है, तो बड़ी वायर है। तो ये वाला माइक जो है ये मैंने खुद बनाया है। तो इसमें जो वायर मैंने यूज़ करी है वो आपके जो लीड होती है, कानों की जो लीड होती है उस कानों की लीड की वायर है। तो ये वायर मैंने यूज़ करी और इसमें जो माइक लगा हुआ है वो मैंने किसी एक टूटे से गैजेट में से निकाल करके वो माइक मैंने इसमें फिट किया और वो माइक फिट होने के बाद मैंने कनेक्टिविटी करके आ, मैंने इसको बनाया।
तो एक माइक ये है और एक स्पेयर में एक एक्स्ट्रा माइक मैंने ये भी बनाया। तो जो आप पीले रंग का जो ये देख रहे हैं ये पेन का ढक्कन है और इसमें मैंने ये माइक फिट किया हुआ है और ये वायर है, ये ब्लूटूथ है जो कई बार मुझे बाइक ज़रूरत पड़ जाती है, कई बार विदाउट वायरलेस मैं रिकॉर्डिंग करना चाहूँ तो इसकी मदद से मैं कर सकता हूँ। और कई बार डबल माइक जैसे होते हैं, कई बार क्या होता है कि दो माइक की ज़रूरत पड़ती है और दोनों माइक एक मोबाइल में फिट नहीं हो सकते, तो मैं क्या करता हूँ, ये वाली जो टूल है इसको मोबाइल में फिट कर देता हूँ। उसके बाद दोनों माइक, जैसे दो बंदे बात कर रहे हैं तो दोनों दोनों बंदों के लिए ये एक यहाँ पे फिट हो जाता है और दूसरे बंदे के लिए दूसरा माइक जो है यहाँ पर फिट हो जाता है। ये हिस्सा जो है मोबाइल में लग जाता है। तो दो माइक, दोनों माइक अलग तरीके से काम करते हैं। जो किसी भी सैमसंग की केबल में लगने के बाद ये ये केबल जो है, क्योंकि अब इस तरह के चार्जर आ रहे हैं, कुछ इस तरह के चार्जर आ रहे हैं जो अब काफ़ी हद तक चेंज हो रहे हैं, तो यहाँ पर सैमसंग की केबल लग जाती है और उसके बाद ये ये जो है टूल काम आता है मेरे अपने फ़ोन में कनेक्ट करने के लिए। तो और किसी और में डाटा ट्रांसफ़र करना चाहो तो ये टूल उसमें भी काम आ जाता है। ये दो लेंस हैं जो मेरे बहुत बारीक चीज़ें, छोटी चीज़ों को का जो photo खींचने के मेरे काम आते हैं। तो अब बात करते हैं जो इनके बैग्स हैं उनके बारे में। तो ये पहला बैग है छोटा, जो मेरा सबसे पुराना बैग था और ये मेरे सबसे पुराने कैमरे के लिए मेरे ये यूज़ होता था। और अब बात करते हैं दूसरे बैग के बारे में, जो कि मेरा इस निकॉन का जो ये कैमरा है इसके लिए यूज़ होता है। बात करते हैं जो मेरे राइडिंग पे काम आने वाला सबसे मेन कैमरा है, जो हेलमेट में फिट होता है, वो कैमरा है। ये बैग है उसके लिए, स्पेशली उसी के लिए। तो, तो ये तो था मेरा राइडिंग गियर के जो कैमरा है, हेलमेट का जो कैमरा है उसका टूर। मैं कहीं आसपास कहीं जाता हूँ तो अपनी छोटी चीज़ें ये बैग्स वगैरह इसमें आ जाते हैं। तो पांचवा बैग जिसमें मैं और भी सामान जो है, जब कहीं आसपास इलाके में मैं जाता हूँ, थोड़ा दूर जाता हूँ, तीस चालीस किलोमीटर के आसपास कहीं जाता हूँ, तो ये बैग मेरा वहाँ काम आता है। तो अब दिखाता हूँ मैं आपको सबसे बड़ा और मेरा पांचवा बैग जो मेरे लंबी राइड पे काम आता है। जब मैं कहीं लंबे रूट पे जाता हूँ, यानी कि जैसे शिमला शिमला मनाली वगैरह, मसूरी वगैरह कहीं जाता हूँ, तो ये बैग मेरा वहाँ पर काम आता है। इसमें रखने के लिए बहुत सारी जगह है। छोटा एक ये छोटा छोटी वाली, ये बैग मेरा बहुत पुराना बैग है जो मेरा आज भी मेरे काम आ रहा है। और जगह यहाँ पर है कुछ रखने के लिए, ये जगह है स्पेशल लैपटॉप रखने के लिए। तो लंबी राइड में जब जाता हूँ तो मेरी ये चीज़ें काम आती हैं।
फाइनली आप मेरे कैमरा, मेरे टूल्स, मेरे डाटा केबल्स वगैरह मेरे वीडियो एडिटिंग के लिए देख चुके हो। तो एक चीज़ लास्ट रह गई थी, ड्रोन, जिसका मैं ऑर्डर लगा चुका हूँ। हो सकता है वो महीने दो महीने के अंदर अंदर मेरे पास आ जाए। तो ड्रोन नेक्स्ट किसी ना किसी वीडियो में आपको मैं ड्रोन भी दिखाऊंगा। आपने कुछ कुछ यूनिक किया हो जो सबसे अलग हो तो मैं उसकी वीडियो बनाने के लिए तैयार हूँ, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। यही नहीं, आ, मैं हेल्थ से रिलेटेड जो भी आपका अगर जिम है, अगर आपने नया जिम खोला है तो उसकी वीडियो, अगर आपको नया कोई अखाड़ा खोला है हेल्थ को प्रमोट करने के लिए तो उसकी वीडियो को बनाने के लिए आ, मैं अगर आप चाहें तो मुझे बुला सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा, तो मैं ज़रूर आऊँगा। और आने वाली अगली वीडियो के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का जो निशान होता है उसको भी ज़रूर दबाएं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, आ, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, bye.